नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। बिहार की राजधानी patna स्थित beur jail में कैदियों ने जमकर बवाल किया है और साथ ही जेल प्रशासन पर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। उनके इस बवाल की वजह से सुरक्षा कर्मियों को लाठी चार्ज करके उन्हें शांत करना पड़ा है। वहीं आपको ये भी बता दें कि, अ, कैदियों ने जहां शनिवार को जेल प्रशासन से नाराजगी बताते हुए भूख हड़ताल किया, तो वहीं उनका ये भूख हड़ताल आज भी जारी है। क्या है पूरा मामला, चलिए आपको डिटेल से बताते हैं। दरअसल कैदियों का आरोप है कि उनसे जबरन जेल में काम करवाया जा रहा है। जेल में बंद कैदियों से खेती बाड़ी कराई जा रही है। beur jail में बीपीएससी पेपर लीक कांड और अवैध बालू खनन कांड से जुड़े कई रसूखदार बंद हैं। इनमें कई मजिस्ट्रेट स्तर के पदाधिकारी भी शामिल हैं। जेल में साफ सफाई की बदतर स्थिति का आरोप लगाया गया है और साथ ही आज सुबह बंदियों ने इसके विरोध में जोरदार हंगामा किया है। इस पर वहां मौजूद सुरक्षाकर्मियों ने लाठीचार्ज किया। आरोप लगाया गया है कि जेल प्रशासन इन लोगों से जबरन काम लेता है। इन लोगों के द्वारा मना किए जाने पर इनकी पिटाई की जाती है। जेल प्रशासन से शिकायत का भी असर नहीं देखा जा रहा। हंगामे की सूचना मिलने के बाद जेल सुप्रिंटेंडेंट जितेंद्र प्रसाद मौके पर पहुंचे और भूख हड़ताल कर रहे बंदियों के साथ बैठक की। अधीक्षक ने कहा कि मामला शांत करा लिया गया है। कैदियों ने अपनी बात बताई है। इस मामले में आवश्यक सुधार के निर्देश भी दिए गए हैं। वहीं जिला प्रशासन को इसे लेकर के सूचना दी गई है और जिला प्रशासन अब इस पूरे मामले की जांच में जुट चुका है। जिला प्रशासन इस पूरे मामले की जांच कर कड़ाई करने की बात कह रहा है। इस पूरे मामले पर जो भी अपडेट है वो हम आपको बतलाएंगे। वहीं आपको यह भी बता दें कि जेल में बंद कैदियों का ये जो गंभीर आरोप है वो कहाँ तक सही है, इसे लेकर के अभी जिला प्रशासन जहां जांच कर रहा है, तो वहीं ये भी बात गंभीरता से सोचने की है कि काफ़ी अच्छे-अच्छे जो घरों के लोग हैं वो लोग अभी कैदी के तौर पर जेल में बंद हैं और उनसे जबरन काम करवाना और उनकी पिटाई करना, जो कि जेल के नॉर्म्स के अगेंस्ट है, जो भी रूल्स नहीं है उनके भी अगेंस्ट चलकर काम कराया जा रहा है। ऐसे में जांच और कड़ाई बरतने की ज़रूरत है। इसे लेकर जो भी अपडेट है वो हम आप तक ज़रूर बतलाएंगे। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए deswanews के साथ।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।